हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त भरत और अडोब Photoshop की सीरीज में आपका स्वागत है। अडोब Photoshop की सीरीज में हम आज बात करने जा रहे हैं हैंड टूल और रोटेट हैंड टूल के बारे में। तो छोटा सा टॉपिक है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई जगह यूज भी आता है। तो इस वीडियो में हम हैंड टूल और रोटेट हैंड टूल के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हमने यहाँ पे ऑलरेडी एक इमेज ओपन कर रखी है या फिर कह देंगे बैनर ओपन कर रखा है जो कि जेपीजी फॉर्मेट में है, जिसको हमने ऑलरेडी अपने एक असाइनमेंट वीडियो में पूरा पूरा ये बनाया था। तो अगर आपको ये बनाना सीखना है तो आप हमारे उस वीडियो में जाके उसको देख सकते हैं, जिसमें हमने अलग-अलग इमेजेस को यूज़ करके उसको कंबाइन करके और कई सारे जो इमेजेस हैं उनका बैकग्राउंड रिमूव करके ये एक फाइनल बैनर बनाया था। तो आप वो देखना चाहे तो देख सकते हैं। अभी हम बात करते हैं हैंड टूल और rotate hand tool. Hand tool shape tool के जस्ट नीचे है। अगर शॉर्टकट की बात करें तो इस बार अभी तक हमने जितने भी टूल्स की बात की थी उनके जो सब मेन्यू है उनका जो शॉर्टकट था वो शिफ्ट के साथ चेंज करने का था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे हैंड टूल का जो शॉर्टकट है वो एच है और Rotate View Tool का जो शॉर्टकट है वो आर है। तो कंफ्यूज मत होइएगा कि शिफ्ट एस से आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो H for hand tool, R for rotate hand tool या Rotate View Tool आप इसको कह सकते हैं। तो ये हमारे पास दो टूल अवेलेबल है जिसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ज़्यादा बड़े टूल नहीं है बट हाँ इंपॉर्टेंट है और बहुत जगह यूज आते हैं। कई बार क्या होता है कि अगर जैसे अभी तक हमने जैसे बात की थी, अभी तक हम जैसे कंट्रोल प्लस प्लस से जूम कर रहे थे, कंट्रोल माइनस माइनस से जूम आउट कर रहे थे, कंट्रोल जीरो से फिट टू स्क्रीन कर रहे थे, यानी कि हम शॉर्टकट पे वैसे ज़्यादा जोर दे रहे थे। अभी मान लीजिए जैसे मैंने इसको जूम कर दिया अपने अकॉर्डिंग कंट्रोल प्लस प्लस और मुझे ऊपर का हिस्सा देखना है तो हम स्पेस दबाते थे तो ये हमारा एक तरह से हैंड टूल एक्टिव हो जाता था। और लेफ्ट क्लिक की वजह तरफ को यूज़ करते हैं, जो माउस की लेफ्ट क्लिक है उसके अकॉर्डिंग मैं माउस का जब मूवमेंट कर रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग मैं इसके लेफ्ट राइट टॉप बॉटम यानी किसी भी डायरेक्शन में जा सकता हूँ। तो सेम जो चीज़ है वो हैंड टूल से है। अगर आप हैंड टूल एक्टिव करते हैं तो आपको फिर स्पेस वगैरह दबाने की जरूरत नहीं है। आप सिंपल ही अपना हैंड टूल से जो लेफ्ट क्लिक है हैंड टूल एक्टिव करने के बाद इस इमेज में किसी भी तरफ इमेज ही नहीं पीएचडी भी अगर हो तब भी आप ये काम में ले सकते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग जूम करने के बाद कहीं पे भी जाना चाहें या फिर अगर आप इसको हंड्रेड परसेंट में फिट करना चाहते हैं, जैसे मैंने अगर इसको जूम किया और आप इसके जो सब मेन्यू देखेंगे, अगर इस इमेज को या पीएचडी इन द फ्यूचर हो उसको आप हंड्रेड परसेंट में कवर करना चाहते हैं तो आपको बस ये क्लिक करना पड़ेगा। अभी तक हम शॉर्टकट भी यूज़ कर रहे थे, कंट्रोल जीरो इसका जो शॉर्टकट है। फिट टू स्क्रीन में ऑब्वियसली ये पूरी स्क्रीन के फिट टू स्क्रीन कर देगा और फिल स्क्रीन में ये इसको फिल कर देगा। इस तरीके से हम जनरली ज़्यादातर मैं एडवाइस यही करूँगा कि आप शॉर्टकट यूज़ करें, बट आपको एक आइडिया भी होना चाहिए कि इस तरह से भी ये टूल यूज़ आता है। तो ये सिंपल सा हैंड टूल है, ज़्यादा कॉम्प्लिकेट है नहीं। जनरली इमेज को या फिर पीएचडी को आप मूवमेंट कराने के लिए पूरी पूरी लेयर मूव नहीं करा रहे, हम पूरी पीएचडी को मूव करा रहे हैं इस बार, तो कंफ्यूज मत होइएगा। मूव टूल लेयर या ग्रुप को मूव कराने काम आएगा और हैंड टूल पूरी पूरी पीएचडी को मूव कराने काम आएगा, ताकि हमें थोड़ी डिजाइनिंग में आसानी हो जाए। अब जो Rotate View Tool है वो थोड़ा सा अलग है, नाम से ऐसे पता चल गया होगा कि रोटेट टूल रोटेशन के काम आता है। आप चाहे तो यहाँ से भी एंगल सेट कर सकते हैं। वैसे मैंने अगर इसको रोटेट किया तो ये इस तरीके से मैं अपने एंगल के अकॉर्डिंग रोटेट करना कर सकता हूँ। तो सिंपल सा रोटेशन का है, ज़्यादा कुछ इसमें कॉम्प्लिकेशन नहीं है। अगर मुझे पूरी पीएचडी को या पूरी इमेज को या बैनर जो मैंने Photoshop में ओपन कर रखा है, अगर मैं उसको रोटेट करना चाहूँ तो मैं रोटेट कर सकता हूँ। कंट्रोल टी लेयर को रोटेट करने काम आ रहा है। अभी हम दोबारा बात कर रहे हैं पूरी पूरी जो इमेज इसमें ओपन हो रखी है उसको रोटेट की बात करें, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग अगर रोटेट करना चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। ये दोनों दोनों डिज़ाइन में हेल्प करने के लिए काम आएंगे, ज़्यादा इसका यूज़ जो आएगा वो इतना नहीं आएगा, बट हेल्प करने के अकॉर्डिंग आपके काम आ सकते हैं। तो शॉर्टकट भी यूज़ कर सकते हैं और ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं। आपको बस Photoshop की जब बात कर रहे हैं तो हमें टूल के बारे में आइडिया पूरा होना चाहिए। अब जैसे ये हमने रोटेट तो कर दिया, लेकिन मुझे इसको वापस रीसेट करना है तो मैं रीसेट कर सकता हूँ या फिर वापस एंगल जीरो कर सकता हूँ। तो मेरे पास दोनों ऑप्शन है। तो सिंपल से टूल था हैंड टूल और Rotate View Tool, ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं था, जो हमने इस वीडियो में यानी इस छोटे से टॉपिक में डिस्कस कर लिया है। होप आपको वैसे तो क्लियर हो गया होगा, ज़्यादा कॉम्प्लिकेट है नहीं, लेकिन फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल बटन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। पिछले कई सारे वीडियो में हमने काफ़ी सारे टूल और डिटेल में डिस्कस कर रखा है और आने वाले वीडियो भी हम डिस्कस करेंगे, तो बेल बटन जरूर दबाएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much, keep enjoying.